हाई फ्रेंड वेलकम टू टो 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 काफी दिरों के बाद हमारे पास एक नहीं अंबॉक्सिंग आई है मुबाइल की तो ग्योंगी काफी सब्सक्राइबर्स हमारे मुबाइल लवर्ड भी इसमें मुबाइल टेक के लिए भी आँ पर हैं तो इस वीडियो में आपको दिखा इसके कुछ खास फीचर मैं पढ़ देता हूं जिसके विजए से एक तो इसका डिजाइन बहुत बढ़िया है और डिजाइन के साथ साथ इसमें आपको मिलेगा 8GB रैम और एक्स्टेंडेबल अप्टू 5GB प्लस मतलब यह जब चलता है तो 3 अप्टू 5GB मोर 8 प्लस 5 हो जा AI portrait camera dual orbit lights एक इसमें light feature है थोड़ा LEDs लगाए हूँ है जैसे आप देख सकते हैं मैं अभी आपको दिखाऊंगा इसमें और 33 Watt को सुपर इसमें charger मिलता फास्ट चार्ज कलर इसको गूल्ड है and let's open it तो आपको इसमें पता लगेगा क्या-क्या feature है मैंने यह किसले यह मेरा निय बैसिकली मैं सिस्टर ने लिया है और मैं सिस्टर ने लिया है एक-एक standby phone चाहिए था जो की 5G हो और middle range में हो और camera उसका अच्छा हो and fast हो and one thing she's a gamer तो यह gamers भी consider कर सकते हैं ज्यादा core gaming के लिए नहीं है बट 90 Hz का इसमें display है so that was very you can say that very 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 smooth और चलो आपको दिखाते हैं आपको पूरा पूरा वीडियो अंदर तक दूर है लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू कर दें तो फैंस लेट्स अंबॉक्स इट तो बहुत जी पैंगिंग में आता है इसके अंदर काग जो अगयरा होंगे तो सबसे बहले आपको phone दिखाते ह है तो दिस अंदर की तो इस दिख सकते हो तो यह जिस में यह जो एक नया आप दिज़ाइंस खीज दियो यह कि आ लाइट टिंग इसमें जभी स्कूर्ण को चार्ज करते हैं तो गको दुखांगा बाद में तो इसंगे में यहां पर आपको वॉल्यूम रॉकर मिल जाता है काफी स्लीक डिजाइन में स्लिम वन हैंड ऑप्रेशन आप कर सकते हैं और सबसे बढ़ी है इसका जो यह पीछे मैट फिनिश है जो कि काफी आपको अच्छा लुक देता है और सेवन कलर्ड्स लुक मिलता आपको और वन हैंड ऑपरेशन लाइट वेट है पूरा लेट्स और करते हैं इसको आप आप जिब तक आउन होता है हम आपको इसकी बिक दिखाते हैं 33 वाट्स की तो देखिए फ्रेंट सॉलिड 33 वाट्स का इसमें आपको चार्जर मिलता है यह इसकी वायर है यूस्पी सी तो चार्जिंग वाला आपको दिखाई देते हैं किस तरह से वह लाइटिंग वाला एक्स्पिरियंस जैस्मेंग नया शोबाजी दिखाई गई यह वैसे तो शोबाजी है बट स्चिल आपको लिखा देते हैं अब यह वहां तक पहुंचेगा कि नहीं यह लेट सी तो आप देख सकते हैं फ्रेंट्स अब यह लाइट जादे है तो आपको पता नहीं लग रहा हुगा बाकी मैं आपको साइट से दिखा देता हूं थोड़ा सा यह आप देख रहे हैं ब्लू से टेंच इसके कैमरा इसके डाट इस डालीडी जो इसमें दिया हुआ है एनिवेज चार्जिंग पर लगा हुआ है तो अब हम आपको इसका दिखा देते हैं स्मूधनेस कितनी है स्क्रीन में यू कन सी कितना बढ़िया से इस रिस्पॉंडिंग फिलिंग एक्सिलेंट और कैमरा देखें इसका अलाओ तो आप देख सकते हूं पोट्रेट फीचर है इसमें तो जैसे यह बॉक्स हमने क्लिक करना हूं आइस परोगा इसी को खिषते हैं ग्रेट ग्रेट पिक्टर क्वालिटी और सेल्फी लेकर देखता हूं तो इसके क्यामरा टेस्ट नहीं है जस्ट मैं एक आपको दिखा रहा हूं और एक्सटाइस जी भी का है फ्रेंड यह बाकि वीडियो में देखते हैं इसमें क्या क्या है वीडियो सैवन ट्वेंटी पी रिजलूशन वानिटी कर दिया मैंने है फ्रंट फेसिंग का सेवन टोटी और पनेटी ऑन फ्रंट साइड और बैक साइड बे देखते हैं इसमें आपको दिखा देते हैं क्या क्या है डिवाइस इसमें प्रोसेसर जो है वह 695 5G अक्ता कोर लगा हुआ है डिसेंट प्रोसेसर है 8GB प्लस 3GB या 5G प्लस तक इसमें वो वर्चुल मेंब्री अडप हो जाती एंडर वर्जन 12 है 90Hz तक और आपको एक स्लिम फॉर्मेट विद गूंड कैमरा डिसेंट गेमिंग परफॉर्मेंस यह सारे फीचर के साथ आता है क्योंकि आप देखें अगर इसे फोन को डिविगार भी बहुत बढ़ी है मैं इसमें कर चुका हूं और सब सब बढ़े बात इसको हैंडली इसक दिस्प्ले है and that's it I hope you like सबसे बढ़ी है मुझे इसमें यह लाइटिंग वाला डिजाइनिंग में नमबर वन मुझे लगा यह बाकी कैमरा इसमें 4K नहीं मिलता क्योंकि इस प्राइस रेंज में इस इस पर 25,000 अप्रॉक्सिमेटली तो उस रेंज में आपको 4K नहीं सकता दिससे स्टेंडबाइ फोन जो एक आप सेंटरी रखना जाते हैं पर वह ऐसा भी ना हो कि इसको आप यूजना कर पाएं मतलब 4G टाइप ओल्ड स्कूल स्कूल अल्ड स्कूल आपको नहीं चाहिए and this is the one which you should go for इसके सारे मैं इसमें डाल दूँगा ठीक है फिरिमेंट्स लाइक शेयर सब्सक्राइब जूर करें थैंक यू